आजमगड के मुबारक पूर थाना क्षेत्र के गुलूर में घर के सामने सडक पार कर रही महिला की मार्ग दुर घटना में मौत हो गई बाइक से टक कर होने पर घायल महिला को इलाज के लिए जिला अस्पताल ले आया गया था लेकिन इलाज के दौरान ही कुछ देर बाद मौत हो गई शनिवार को दिन में शव का पोस्ट माटम कर आया गया मुबारक पूर थाना क्षेत्र के गुलूर निवासी सुधा देवी 32 वर्ष पत्नी अखिलेश यादव शुक्रवार की शाम साधे 6 के लगभग श्रोच करके घर जा रही थी जैसे ही रोड क्रोस कर रही थी तभी तेज रफ्तार से आती बाइक ने टक कर मार दिया जिससे घायल होने पर परिजन ने जिला अस्पताल में भरती कराया जहां इलाज के दौरान शुक्रवार की रात साधे 8 मौत हो गई मृतक को एक पुत्र एक पुत्री है सुनते है मृतका के पती ने क्या जानकारी दी अधिया नाम है उनका क्या मारा अखले सदों कहां घर पड़े गलो पाना मृर्फों क्या घटना घटे थी हमारी अवरत थी रोट पर गई थी एपार सो पार हो रहा था उसके बाद आई बाइक आई बाइक मार दी जक गलो में गलो में हमारे घर के सामने कितनी उमर थी रपाए 3 ठीर क्या नाम था सुदा यादा बच्षे कितनी दो मोके पद्यान दुआ कि नए अस्पतार में आका उन्हां से जब घटना हुई टरंबूलेंस लेकर आ्रहें नहीं आप बाइक से लेकर आएं लेकर आप लेकर आज आए भाइक से ने कि बाइक समारे अधर जा रही थी है भाइक समारे